गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग क्वेश्चन करेंगे एक्सरसाइज QUESTION NO. 1.29। देखिए क्वेश्चन 1.29 क्या कहता है कि क्वेश्चन कहता है क्योंकि कोई एक कंडक्टर है, ठीक है, उस कंडक्टर में एक हमने कट कर दिया, एक कट मार दिया, ठीक है, तो कट मारने की वजह से जो पार्ट बचेगा, जैसे मान लीजिए ये हमारा कंडक्टर है और इस कंडक्टर पे हमने क्या किया, यहाँ कट कर दिया, तो ये पार्ट ऐसा हो जाएगा कट करने के बाद, ठीक है। तो जब कट करने के बाद पार्ट ऐसा हो जाएगा तो यहाँ पर जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है वो होगी सिग्मा अपॉन टू एप्सिलॉन नॉट। ये हमें रिक्वायर्ड क्वेश्चन कहता है कि ये कट करने के बाद अगर आपने कट कर दिया तो कट करने के बाद जो हमारा पार्ट बचेगा उस पार्ट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड सिग्मा अपॉन टू एप्सिलॉन नॉट होगी। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें कुछ चीज़ें जान लें कि किसी भी कंडक्टर के, किसी भी कंडक्टर के सरफेस पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो कितना होता है। मान लीजिए ये पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है क्यू, हमें मालूम है कि अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होती है, तो अगर इसकी डिस्टेंस आर है, मतलब रेडियस आर है, तो वो इसका होता है one upon four pi epsilon naught Q by R square. ये इसका फार्मूला होता है, हमने सबने पढ़ा है। और अगर हम इसको फोर पाई के साथ आर स्क्वायर को लिख दें तो ये फोर पाई आर स्क्वायर क्या कहलाएगा, एरिया कहलाएगा, इसको एरिया कह सकते हैं। और हम जानते हैं कि चार्ज अपॉन एरिया क्या होता है, सरफेस डेंसिटी सिग्मा। तो इसका मतलब ये प्रूव्ड है कि जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, अ, आपके सरफेस पर वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होती है। अब बात करते हैं, क्वेश्चन में ये कहता है कि जो ये कटा वाला पार्ट है उस कटे वाले पार्ट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी होगी। अब मान लीजिए थोड़ी देर के लिए हम ये मानते हैं कि ये जो पार्ट है ये कटा नहीं है, ये इसी के साथ लगा हुआ है। तो अगर इसी के साथ लगा हुआ है, इसको थोड़ा बड़े रूप में बना लेते हैं, इसको थोड़ा सा बड़े रूप में बना लेते हैं कि मान लीजिए ये कटा नहीं है और ये हमारा कटा नहीं है, ये जुड़ा ही हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये हम उसको मान लें ए बी, ठीक है, और यहाँ पर हम एक पॉइंट दे दें पी और इस सेंटर को हम दे दें एस, इसका सेंटर का नाम दे दें एस, ठीक है। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन ये कहता है, अच्छा हमें अच्छी तरह पता है कि इस सेंटर एस पर पूरे स्फीयर के लिए अगर ये कटा नहीं है तो पूरा कंबाइंड फॉर्म में है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, zero, E S electric field zero होगी नेट। अब देखिए नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड है नहीं। जैसे मान लें कि ये एक बॉक्स है और उस बॉक्स पे 10 न्यूटन का फोर्स यहाँ लग रहा है और 10 न्यूटन का फोर्स यहाँ लग रहा है, तो यानी कि 10 न्यूटन का फोर्स दोनों तरफ से लग रहा है, तो अगर हम कहें कि भाई कितना फोर्स लग रहा है, नेट फोर्स कितना है, तो नेट फोर्स हमारा क्या होगा, जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर हम कहें कि इस पर क्या फोर्स काम कर रहे हैं, तो हमें कहना पड़ेगा यस काम कर रहे हैं, लेकिन फोर्स काम कर रहे हैं लेकिन नेट फोर्स यहाँ जीरो है। तो नेट फोर्स जब जीरो है तो इसी तरह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, लेकिन नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी जीरो है, लेकिन एक्चुअल इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगी वो क्या होनी चाहिए थी। देखिए इस जो अगर ये पार्ट हमारा कटा हुआ था, कटा वाला पार्ट का नाम क्या है, ए पी बी, अगर इसको हम हटा दें तो कटा वाला पार्ट क्या बचेगा, ए पी बी। और कटे वाले पार्ट की वजह से, जैसे मान लीजिए ये हमारा हैंड है और इस हैंड में ये देखिए इस तरह से ये पार्ट कट गया है, तो इस सेंटर पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो इस डायरेक्शन में होगी। यानी अगर हम ए पी बी की बात करें तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी इस डायरेक्शन में होगी, ए पी और बी, ठीक है। ए पी बी हमारी इस, इस डायरेक्शन में होगी। और जो कटा पार्ट है, यानी जो पार्ट कट गया है, जैसे ये पार्ट है हमारा कट गया है, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर भी होगी और इस पार्ट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर भी होनी चाहिए, क्योंकि चार्ज है तो चार्ज है तो इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, इधर भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। लेकिन हमें इस पॉइंट पर देखना है ना, तो इस चार्ज की वजह से, यानी कि जो पार्ट कटा है, जो अभी कटा नहीं हमने लगा दिया इस पर, तो इस पार्ट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होनी चाहिए, इस डायरेक्शन में होनी चाहिए। तो इसका नाम क्या दे दें, A A B, E A B. तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो ये पार्ट ए पी बी है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में और पार्ट ए बी की इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, तभी दोनों मिलकर के नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी जीरो बना रहे हैं। नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो कब क्यों हो रही होगी, क्योंकि जो पार्ट कटा कट करके जो हमें मिला रिमेनिंग, उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होनी चाहिए और इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इस पॉइंट पर इस डायरेक्शन में होनी चाहिए, दोनों आपस में इक्वल होंगे तभी ये हमारा नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। अब हम बात करते हैं पूरी नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो अगर हम नेट इलेक्ट्रिक फील्ड लिखें नेट, तो वो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किससे मिलके बनेगी, A P B, A P B plus ये जो पार्ट है A B, E A B, इसी से मिलके बनेगी। और हम जानते हैं कि जैसे अब थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि पूरा सरफेस है हमारा, कटा नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो अगर हम इस पॉइंट पर देखें कटा नहीं है जब, तो इस पॉइंट पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड पूरे पूरे की वजह से कितनी होगी, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन, जो हमने अभी यहाँ पर बताया आपको कि अगर ये हम थोड़ी देर के लिए मान लें ब्लैंक कि कुछ कटा नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर कितनी होगी इस सरफेस पर, इस पॉइंट पर, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. तो यानी वो किसकी वजह से मिलके बन रही है, जो पार्ट हमने काटने की कोशिश कर रहे हैं और जो पार्ट रिमेनिंग है उसका टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not होगा।
ठीक है, अब ब्रेक करके हम सोच लें कि जो पार्ट हमारा रिमेनिंग बच रहा है और जो पार्ट कट रहा है उसको पूरा मिला दें, पूरा एक कर दें, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस पॉइंट पर कितना होगा, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. अब इस पर फोकस करिए पॉइंट एस पर। पॉइंट एस पर हमने क्या माना कि एक जो रिमेनिंग पार्ट है ए पी बी, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होनी चाहिए, और जो पार्ट हमारा कट गया है उसकी वजह से अगर उसको हम लगा दें तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में होगी, जाहिर सी बात है, और दोनों आपस में क्या होगा, इक्वल होंगे, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जीरो होती है। तो हम ये कह सकते हैं थोड़ी देर के लिए कि ई ए बी किसके इक्वल होना चाहिए, ई ए पी बी के। जब ये दोनों आपस में इक्वल होंगे तभी यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी। तो इसका मतलब क्या है, ये आपस में इक्वल और अपोजिट है। तो इसका मतलब हम क्या कह सकते हैं कि इस इक्वेशन में ए पी बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हम जो लेके चले थे वो क्या लिख सकते हैं, ए पी बी की जगह लिख सकते हैं ई ए बी, और ई ए बी हमारे पास पहले से ही है, तो दोनों को हमने क्या किया, ऐसे लिख दिया, वो हो गया सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. अब देखिए दोनों को जोड़ेंगे तो क्या होगा, two E A B sigma upon epsilon naught, और electric field of due to A B क्या हो जाएगा, टू अपॉन एप्सिलॉन not. तो ये हमारा प्रूफ हो गया जो हम रिक्वायर्ड आंसर चाहते थे कि इस पार्ट की वजह से, ए बी पार्ट की वजह से electric field sigma upon two epsilon naught हमारी आ गई। तो इस तरह से क्वेश्चन को हम लोग समझेंगे। तो मोटा-मोटा यही समझना है कि जो पूरा पूरा स्फेयर है उसकी वजह से electric field sigma upon epsilon होगी, हर जगह होगी, यहाँ भी होगी, यहाँ भी होगी, यहाँ भी होगी, पूरे के लिए। लेकिन यहाँ जो पॉइंट है वो दो चीज़ों से मिलकर अगर हम मान लें कि एक कटा वाला पार्ट और एक रिमेनिंग पार्ट, उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या बन रही है, जीरो, क्योंकि अंदर में तो सभी की इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है। ठीक है, तो अंदर में जब सभी की इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है यानी कि वो किससे मिलके बन रही है, ये कटे वाले पार्ट और इसकी वजह से। तो ये मैंने लिखा कटा, जो कट गया पार्ट वो प्लस और जो नहीं कटा उसकी वजह से electric field net sigma upon epsilon naught यहाँ पर है, लेकिन बीच में क्या है, जीरो है। तो हमने कहा कि भाई दोनों की वजह से क्या होगा, इक्वल और अपोजिट होगा, जब ही ना जीरो होगा। तो इन दोनों को हमने कहा कि ये दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए, तभी तो जीरो हो सकता है। तो अगर इक्वल है तो क्यों ना हम ए पी बी की जगह ए बी लिख दें। अब ए बी ए बी क्या हो जाएगा, टू टाइम्स हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ए बी के लिए अकेला इसके लिए जो है sigma upon two epsilon naught हो गया है। तो उम्मीद है बच्चों समझ में आया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो you may ask in comment section. Good bye.